हेलो फ्रेंड्स, आप सबका फिर से एक नए वीडियो में स्वागत है। सो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि Facebook Par Professional Mode को ऑफ कैसे करें, how to turn off Facebook professional mode. तो फ्रेंड्स, उसके लिए आपको सबसे पहले फेसबुक को ओपन कर लेना है। ओपन करने के बाद फेसबुक के होम पेज पर आ जाना है। उसके बाद आपको क्या करना है मैं आपको बता देता हूँ। दोस्तों, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, आपको यहाँ पर एक ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। तो यहाँ पर आपको एक व्यू टूल्स का ऑप्शन मिल जाता है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो व्यू टूल्स वाला। तो यहाँ पर आपको सारी इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी कि आपके पोस्ट पे कितनी रीच है, एंगेजमेंट है, वो सारी। अब आपको यहाँ पर थ्री डॉट पर क्लिक कर देना है। जैसे ही आप थ्री डॉट पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको एक प्रोफाइल सेटिंग का एक ऑप्शन मिल जाता है। अब दोस्तों, आपको यहाँ पर क्या करना है, टर्न प्रोफेशनल मोड ऑफ का ये ऑप्शन दिख रहा है, तो आपको ये वाले ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। अब आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, review important changes before you turn off professional mode, if you change your mind you can turn on professional mode at any time. यानी कि आप यहाँ पर इसको ऑफ करते हो, उसके बाद आपको यहाँ पर ऑन करना है तो आप एनी टाइम इसको ऑन कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको कंटिन्यू पर क्लिक कर देना है। अब आप लोग देख सकते हो what will change, यानी कि आप इसको बंद करते हो, ऑफ करते हो तो ये सारे चेंजेस हो जाएंगे। उसके बाद आपको यहाँ पर रीड कर लेना है। उसके बाद आपको टर्न ऑफ पर क्लिक कर देना है। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो यहाँ पर लोडिंग हो रहा है और ये टर्न ऑफ हो जाएगा। तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो professional mode turn off successfully. अब आपको यहाँ पर क्लोज कर देना है। अब आपको यहाँ पर बैक आ जाना है। बैक आने के बाद आप हम लोग यहाँ पर रिफ़्रेश करते हैं। तो रिफ़्रेश करने के बाद आप लोग यहाँ पर चेक कर सकते हो हमारा जो प्रोफेशनल मोड का यहाँ पर ऑप्शन था व्यू, वो व्यू टूल्स वाला, वो यहाँ से हट चुका है, यानी कि प्रोफेशनल मोड बंद हो चुका है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर बंद कर सकते हो। अब हम लोग यहाँ पर चेक कर लेते हैं। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो दोबारा टर्न ऑन प्रोफेशनल मोड का ऑप्शन आ चुका है। तो फ्रेंड्स, इस तरीके से आप Facebook Par Professional Mode को ऑफ कर सकते हो। तो फ्रेंड्स, आपको वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक कर दीजिए, साथ ही साथ चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए। फिर मिलता है हमारे नए वीडियो के साथ, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।